महिलाओं से जुड़े आज भी कुछ ऐसे मुद्दे हैं जिन पर अगर बात करी जाए तो लोग ऐसे शर्मा जाते हैं जैसे कभी सुना ही ना हो। जी हाँ, जो आपके दिमाग में मुद्दे आने लगे हैं उन्हीं में से आज हम एक पर बात करने जा रहे हैं। हम बात कर रहे हैं उन दिनों की, यानी पीरीयड्स। पीरीयड्स पर वैसे तो हमेशा से ही दबी आवाज में बात होती है, लेकिन पिछले कुछ सालों से इस पर जोर शोर से बात होने लगी है। वहीं अगर 2018 में आई फिल्म पैडमैन के बाद की बात करें तो लोगों की थोड़ी झिझक दूर हुई है। हम में से कई ऐसी महिलाएं हैं जो इस पर कई सालों से काम कर रही हैं। उन्हीं में से एक महिला है जिन्होंने एक पीरियड पार्टी ही ऑर्गेनाइज कर दी। अब आपका रिएक्शन क्या होगा? सुनने में हो सकता है आपको बहुत कूल लग रहा हो, या हो सकता है आपका रिएक्शन हो, ओहो आजकल फेमिनिज्म के नाम पर लड़कियां कुछ भी करने लगी हैं। लेकिन उन महिला को क्या रिएक्शन मिले होंगे? नमस्कार, मैं हूं शगुन मंगल और आप देख रहे हैं Patrika. आज मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे पर हमारे साथ जुड़ी हैं जानवी तिवारी। जानवी, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
Hi Shagun, thank you.
Janvi सुर्खियों में तब आई जब उन्होंने आज ही के दिन एक पीरियड पार्टी ऑर्गेनाइज करी। जी हाँ, वो साल था 2019 और तब से लेकर आज तक जानवी महिलाओं को पीरियड्स में साफ सफाई रखने के लिए कई तरीके से जागरूक कर रही है। आइए जानते हैं उन्हीं से। तो जानवी, सबसे पहले आप हमें ये बताइए कि जहां लोग आज भी birthday party, anniversary party celebrate करने में भी सोचते हैं, वहां आपने पीरियड पार्टी करने का ख्याल कैसे आया?
तो शगुन, ये 2018 की बात है और 2018 से ही हम लोगों ने काम करना इस पे, हमने पीरियड्स पे काम करना चालू कर दिया था। 2018 में मैंने लोगों से बात करना चालू किया था और तब मुझे पता था, पता, तब मुझे समझ में आया कि पीरियड्स के अराउंड इतनी शर्म है कि लोगों को बात ही नहीं करनी उसके बारे में। तो वहां से मैंने सोचा था, एंड मैं अपने एज, एज अ पर्सन भी मैं बहुत ही, अ, हंसी मजाक में विश्वास रखती हूँ। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर हम किसी भी सीरियस टॉपिक को थोड़े से हंसी मजाक के साथ लें तो मुश्किल से मुश्किल, अ, कॉन्वर्सेशन भी काफी आसान हो जाती है। एंड उसी तरह मैं सोच रही थी कि अगर हमें पीरियड्स या मेंस्ट्रुअल हाइजीन के प्रति और अवेयरनेस बढ़ानी है या और, अ, इंफॉर्मेशन और इंफॉर्मेशन देनी है लोगों को, तो क्यों, क्यों ना हम उनको एक fun and learn, fun and learn तरीके से दें, जैसे कि बच्चे किंडरगार्टन में सीखते हैं, जैसे बच्चों को सिखाया जाता है, खेलते खेलते सिखाया जाता है कुछ चीजों के बारे में, क्योंकि आज तक हम लोगों ने पीरियड्स के बारे में कुछ सीखा ही नहीं है, तो हम चालू कहाँ से करें, दैट इज द क्वेश्चन। तो वही जैसे छोटे बच्चों को किंडरगार्टन के थ्रू सिखाया जाता है फन एंड लर्न में, वैसे ही हमने सोचा कि पीरियड्स, पीरियड्स, पीरियड्स से क्या हो सकता है, तो हम लोगों ने सोचा पीरियड से पार्टी क्यों नहीं हो सकती। एंड वहां हमको एक आइडिया आया कि अगर हम पीरियड्स के अराउंड एक छोटा सा गैदरिंग कर सकते हैं। एनी गैदरिंग, बस हमने एक इवेंट को एक बहुत ही कूल नाम दे दिया था which was a period party, and उसी के कारण काफी सारे लोग काफी उतावले भी थे कि यहाँ पे होने क्या वाला है। एंड जैसे हर इवेंट में गेम्स होते हैं, हर इवेंट में फोटोज होती है, हर इवेंट में सेशंस होते हैं, वैसे ही पीरियड पार्टी में भी एक सेशन था मेन इन मेंस्ट्रुएशन, जहाँ पे हम लोगों ने आदमियों को बोला था कि अपना पर्सपेक्टिव शो करे पीरियड्स के बारे में। एंड ये जो आदमी थे जो कि हमारे पैनल पे थे, ये आईएफएस ऑफिसर्स थे, ये जाने मानी हस्तियां थी, जिन लोगों ने बताया था कि कैसे कैसे उन लोगों ने अपने जीवन में उन औरतों को हेल्प की है और उनका क्या पर्सपेक्टिव रहा है। एंड ये पूरा पर्सपेक्टिव वो ना ही सिर्फ लड़के बट लड़कियों के साथ भी शेयर कर रहे थे। सो, ये पूरा आइडिया था कि कैसे हम हंसी मजाक में एक बहुत ही सीरियस टॉपिक को बहुत ही प्यार से लोगों को समझा सके in the most cutely packed event ever.
तो इस पर लोगों का क्या रिस्पॉन्स मिला आपको जब लोग आए पीरियड पार्टी में, या आपने बताया आपकी फैमिली को जब आपने बताया तो क्या कैसे रिस्पॉन्सेस थे?
मेरी मेरी मम्मी को तो लगता है कि उन्हें गलती बेटी मिल गई है, क्योंकि मेरी मम्मा बहुत, मैं जितनी आउटस्पोकन हूँ या मैं जितना ज़्यादा बेशर्मी से लोगों से बात करती हूँ, मेरी मम्मी को उतनी ही शर्म आती है। लाइक मैं एक दिन अपने पापा को बैठ के समझा रही थी कि पापा ये पैंटी लाइनर होता है, ये पैड होता है, ये एक्सेल पैड होता है, ये मेंस्ट्रुअल कप होता है, टैम्पॉन होता है। और मेरी मम्मी गेट से बैठे बैठे बोलती है, इस लड़की को शर्म ही नहीं है अपने बाप के सामने पीरियड प्रोडक्ट्स दिखा रही है। सो, ये हमारी फैमिली में आई थिंक मैंने इसके साथ पीस बना ली है कि इफ अगर अगर मुझे बाहर लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचानी है तो आपको उस बारे में बेशर्म होना पड़ेगा, क्योंकि शर्म ऑलरेडी बाहर बहुत ज्यादा है। सो, जब मैंने अपने पेरेंट्स को बताया कि पीरियड पार्टी हो रही है, तो उन लोगों ने तो मतलब मेरी माँ मेरे से होप खो चुके हैं पूरी कि मैं उनके हिसाब से चीजें करने वाली हूँ भी या नहीं। लेकिन मैंने जब अपने दोस्तों को बताया तो उन लोगों को ये आइडिया काफी ज्यादा पसंद आया एंड मुझे और उन्हें काफी ज्यादा पसंद आया। मुझे नहीं लगता कि मुझे उन्हें कन्विंस करने में थोड़ा सा भी प्रॉब्लम हुई थी। तो मेरे दोस्तों को बिल्कुल भी आ, मुझे मुश्किल नहीं पड़ी अपने दोस्तों को समझाने के लिए कि मेरे पास एक आइडिया है और हम कुछ कर सकते हैं। लेकिन जैसे जैसे हम उस इवेंट को प्लान कर रहे थे, हमें लगा था कि मुश्किल से पचास लोग आएँगे क्योंकि को, क्यों क्यों ही कोई इतनी अटपटी सी पार्टी में आएगा। बट क्योंकि हम लोगों ने नाम रखा था उसका पीरियड पार्टी और हमने बोला था कि ये सेंट्रल इंडिया की पहली पीरियड पार्टी है। एंड 600 लोग आए थे उस इवेंट में। हमें जगह कम पड़ गई थी उनको बिठाने के लिए। लोग आए जा रहे थे, आए जा रहे थे और मेरी आँखों को विश्वास नहीं हो रहा था कि अगर हम थोड़ा सा करके इतना अच्छा रिस्पॉन्स देख सकते हैं तो हम अगर असल ज़िंदगी में उन चेंजेस को लेकर आएँगे तो कितना बड़ा इम्पैक्ट आ सकता है। तो जहाँ मेरी एक्सपेक्टेशंस थी, जहाँ मेरी मुझे लगा कि पचास लोग आएँगे, उसकी जगह छह तो लोग आए, तब मुझे समझ में आया कि लोग चाहते हैं कि हम इस मुद्दे के बारे में बात करें, बट कोई है नहीं जो ये मुद्दा आगे लेके जाए।
तो आपने इस मुद्दे के बारे में बात करना कब से शुरू किया? लाइक वो पहला थॉट आपके दिमाग में कब आया कि मुझे हाँ इस मुद्दे पर काम करना है, महिलाओं को पीरियड्स के लिए जागरूक करना है?
तो शगुन, ऐसा है कि मैं 2016 में मैं ट्वेल्थ से पास आउट हुई। 2016 के बाद 16 से 17 मैं 2016 में मैंने सोचा कि अब तो मैंने बहुत पढ़ाई कर लिया है, अब मैं कॉलेज जाऊँगी और अब मेरा शहर से छुटकारा, क्योंकि अब तो मुझे वापस नहीं आना है। बट माय पेरेंट्स, मेरे माँ बाप एक लड़की के माता पिता होते हुए, अपने रिश्तेदारों की बातों में आते हुए, उनको लगा कि घर की सबसे बड़ी लड़की अगर घर से बाहर गई है तो तय है कि लड़की हाथ से निकल गई है, बिगड़ गई है, इसको घर लेकर आना पड़ेगा, क्योंकि लड़कियाँ बड़े शहर जाके तो बिगड़ ही जाती है। एंड 2017 में जब मैं अपने समर ब्रेक के लिए आई थी, मैंने पापा से बोला, पापा मेरी फ़ीस भर दीजिए सेकेंड ईयर के लिए। और मेरे पापा ने बोला, कौन सी फ़ीस, तुम भोपाल से कहीं नहीं जा रही हो। एंड मेरी परमिशन के बिना मुझे वो पुणे से वापस लेकर आ गए भोपाल। और मैंने ठान ली कि अगर मैंने इतनी मेहनत की थी पढ़ाई में और ये मुझे फिर भी वापस ले आए तो तो अब मुझे फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बनना ही पड़ेगा, क्योंकि मैं समझ गई कि असल इंडिपेंडेंस सिर्फ पैसे कमाकर आ सकती है। तो मैंने सोचा कि अगर मैं पैसे कमाती हूँ तो फिर मुझे एक जॉब करनी है, और अगर मैं जॉब करूँगी तो फिर मेरे माँ बाप मुझे क्यों, क्योंकि अब तो मैं पैसे कमा रही हूँ। लेकिन मेरे पास जितना एक्सपीरियंस था उसके साथ मुझे कौन लेता जॉब पे। तो मैं एक एनजीओ के साथ काम करने लगी, उसका नाम था ग्रामीक्षा। ग्रामीक्षा में हम बच्चों को पढ़ाते थे, उनकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज पे ध्यान देते थे। यही बिट्ठन मार्केट में अरेरा कॉलोनी भोपाल में एक स्कूल है।
तो हम वहाँ पे जाते थे एंड मेरा काम था बच्चों के अटेंडेंस देखना, वॉलंटियर्स के अटेंडेंस देखना, और मुझे लोगों से बात करना बहुत पसंद है। मुझे बहुत मज़ा आता है उनके बारे में जानने में, वो कहाँ से आते हैं, वो क्या सोचते हैं, वो कैसा फील करते हैं। इन सब में मेरे को पता चला जब मैंने लड़कियों से बात की कि वो अटेंडेंस क्यों उनकी कम है, जबकि हम इतनी मस्ती कराते हैं उनको स्कूल में, हम खिला रहे हैं, कुदा रहे हैं, डांस करा रहे हैं, गाने गवा रहे हैं, हम सब करा रहे हैं, बट फिर भी लड़कियां क्यों नहीं आ रही हैं। एंड फिर हमें पता चला जब लड़कियों ने बोला कि दीदी सफेद सलवार पे जमीन में बैठ के पढ़ना बहुत मुश्किल है जब आप पीरियड्स पे रहते हो, क्योंकि अगर वो टीचर्स के पास जाती है तो उनको लगता है कि ये लड़कियां क्लासेस बंक कर रही हैं, और वॉशरूम की हालत इतनी गंदी रहती है कि हमें पास तक जाने में बदबू आ जाती है, तो इससे अच्छा है कि आप घर पे ही रहो। और जब मैं उनके घर पर भी गई तब मुझे समझ में आया कि कमाने वाले दो लोग हैं, खाने वाले पांच लोग हैं, दादा दादी, दो बच्चे और माता पिता। और जब ये समझ में आता है कि इतने सारे खर्चे हैं तो कपड़ा लगा के आप घर पे ही बैठ जाओ रैदर देन एक मेडिकल दुकान से पैड खरीदना। एंड वहां पर एक पीरियड पॉवर्टी की भी चीज जो हमको एक समस्या है वो समझ में आती है कि कैसे पैड्स जो अवेलेबल हैं मार्केट में वो आम लोगों के लिए या बिलो पॉवर्टी लाइन लोगों के लिए आर वेरी एक्सपेंसिव। तो यहाँ से वो प्रॉब्लम, एंड जैसे जैसे मैंने रिसर्च करना चालू किया वैसे वैसे मुझे समझ में आया कि अगर मेरे घर पे एक दीदी आ रही है, जो कि एक दीदी नहीं, एक अगर मेरे घर पे कूड़ा उठाने के लिए एक आंटी आ रही है, और जैसे मैंने बताया कि मुझे लोगों से बात करना बहुत पसंद है, और मैं जैसे जैसे इसके बारे में पढ़ती जा रही थी मुझे समझ में आ रहा था कि कितनी सीरियस प्रॉब्लम है ये। तो एक दिन मैंने बस आंटी से पूछा कि आंटी आप क्या पैड यूज करते हो, और इन आंटी को रोज का कचरा उठाने के पचास रुपए मिलते हैं। और उन आंटी ने बताया कि हम जो पैड यूज करते हैं अपनी माहवारी के आखिरी दिनों में, जब आखिरी के कुछ ड्रॉप्स रहते हैं उन पैड्स में, वो आंटी ऊपर से वो स्लीव निकालती है, उसमें से वो कॉटन निकालती है, और जिससे वो रोज का पचास रुपए का खाना खा सके वो आंटी वो पैड यूज करती है। पीरियड पॉवर्टी की दुर्दशा इतनी खराब है इंडिया में कि औरतों के पास पैड लगाने के लिए अंडरवेयर नहीं है। And that is the level of period poverty जिससे हम डील कर रहे हैं। जो जो ये इतनी इतनी डिफिकल्ट।
जड़ में है एक्चुअली प्रॉब्लम।
हाँ, इतना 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 जड़ में है। अभी ही मैं एक रिपोर्ट पढ़ रही थी कि यदि आप पच्चीस हजार रुपए से ज्यादा की आपकी मंथली आय है, उसका मतलब है कि आप भोपाल, इंडिया के दस प्रतिशत लोगों में से हो। तो आप सोचिए कितनी गरीबी है, और वो गरीबी जब माहवारी में आती है तो पॉपुलेशन का आधा हिस्सा कितने भीषण तरीके से अफेक्ट होता है।
तो आपने पीरियड पॉवर्टी की अभी बात करी। ऐसा अक्सर होता है कि गरीब परिवारों में महिलाओं की मेंस्ट्रुअल हाइजीन यानी उनकी पीरियड्स पे ध्यान नहीं दिया जाता, उन्हें प्राथमिकता नहीं दी जाती। तो ऐसे में क्या करें? क्या सरकार को इस पे काम कर रही है?
तो ऐसा है कि सरकार को पता है कि हमारी पॉपुलेशन का डेंसिटी कैसा है और हमारी पॉपुलेशन की वेरिएशन कैसी है, कौन कितनी प्रतिशत महिलाएं बिलो पॉवर्टी लाइन है, कितनी प्रतिशत महिलाएं अबव पॉवर्टी लाइन है। एंड प्रॉब्लम सिर्फ पीरियड पॉवर्टी नहीं है, प्रॉब्लम एजुकेशन भी नहीं है। प्रॉब्लम कई बार कई बार करप्शन में आती है, जहां पे सप्लाई चेन, गवर्नमेंट ने एक रुपए के सुविधा पैड्स दिए हुए हैं औरतों को। ये सुविधा पैड्स बायोडिग्रेडेबल है, मतलब ये प्लास्टिक के बने नहीं है। अगर आप इन्हें मिट्टी में गाड़ेंगे तो अगले छह महीने बाद ये रहेंगे भी नहीं वहां पे। और सरकार ने ये ये सुविधाएं दी है, सुविधाएं सुविधा पैड्स इसलिए एग्जिस्ट करते हैं। लेकिन हमने, हम जब पैंडेमिक के टाइम पे, जब कोरोना काल के समय हम जब पैड्स डिस्ट्रीब्यूट करने निकले थे, तब हमें समझ में आया कि यही पैड्स इंडिया मार्ट पे या दूसरी वेबसाइट्स पे ज्यादा दाम पर बेचे जा रहे थे, रादर देन जो गांव में उनको होना चाहिए कि औरतें उन पैड्स को इस्तेमाल करके अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकें बैक्टीरियल इन्फेक्शन से। उसकी जगह वो व्यापार में और हायर मार्जिन्स पे बेचे जा रहे थे। एंड यही दिक्कत है कि महिलाओं को स्टेप इन करना पड़ेगा। और सिर्फ महिलाओं की भी बात नहीं है, ये सीधे सीधे करप्शन की बात है, जहां पे लिटरली गरीबों से निवाला छीन के अपना पेट भरा जा रहा है, क्योंकि पीरियड्स इतने क्रिटिकल होते हैं एक औरत की जिंदगी में। उसका पूरा हार्मोन सिस्टम, उसका बच्चादानी, उसका माँ बनने का सपना, यहाँ तक कि उसकी जान भी जा सकती है अगर सही तरीके से पीरियड्स प्रोडक्ट का इस्तेमाल नहीं हुआ, क्योंकि बैक्टीरिया सीधे आपके ब्लड में लगता है और आप टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम के कारण मर भी सकते हैं।
तो जैसा आपने बताया कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस यानी इसके अगर प्रभाव देखें, अगर महिलाएं पीरियड्स में साफ सफाई ना रखें, अच्छे पैड यूज ना करें, तो इसके बहुत बुरा उन पे प्रभाव पड़ सकता है। तो आप जब फील्ड में जाती हैं तो क्या चीज़ों की आपको कमी लगती है जिन वजहों से आज भी महिलाओं को बेसिक सुविधाएं नहीं मिल रही हैं?
महिलाओं को ये बेसिक सुविधा इसलिए नहीं मिल रही है, पहली चीज यह है एजुकेशन, दूसरी चीज है करप्शन और तीसरी चीज है प्रमोटर की कमी। हमें ये समझना पड़ेगा कि जिन औरतों को हमेशा से बोला गया है कि जैसे महाभारत में भी कृष्ण को बताना पड़ा था अर्जुन को कि मतलब जैसे हनुमान को बताना पड़ा था कि वो अपनी शक्तियां भूल गए हैं, ऐसे ही औरतों को एहसास दिलाने के लिए कि उनके ये हक हैं और वो अपने हक के लिए इस तरीके से लड़ सकती हैं, या फिर आ, ये भ्रष्टाचारी हम अपनी एडवोकेसी के थ्रू हटा सकते हैं। एक प्रमोटर, एजुकेशन और करप्शन, ये तीन चीजें मेरे अकॉर्डिंग जो मेरे एक्सपीरियंस में मैं समझी हूँ आर सबसे ज्यादा क्रिटिकल या फिर सबसे सबसे
इम्पोर्टेंट।
हाँ सबसे सबसे इम्पोर्टेंट एलिमेंट्स हैं कि महिलाएं अर्बन रूरल में या रूरल सेटिंग्स में सफर कर रही हैं पीरियड पॉवर्टी के कारण।
तो ये आपने जो दिक्कतें बताई ये कम होगी जब हम उनसे फील्ड पे जाके बात करेंगे। तो आप जैसे फील्ड में जाती हैं तो आपको क्या लगता है कि महिलाएं कंफर्टेबल नहीं होती है, तो आप सबसे पहले उन्हें कंफर्टेबल कैसे बनाती हैं कि वो इस टॉपिक पर आपसे बात कर सकें?
um, तो uh, मैं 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 बहुत मेरे को मैंने बताया जैसे मुझे बात करना बहुत पसंद है और लोग अक्सर अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में इतने परेशान होते हैं कि फिर से एक और सीरियस टॉपिक के बारे में वो बात नहीं करना चाहते हैं। तो आप लाइफ को फन कैसे बनाते हो? चुटकुलों के साथ, जोक्स के साथ। और सबसे अच्छा मजाक किसी को हर्ट किए बिना आप किस पे कर सकते हो? खुद पे। तो अपने सेशंस में जब मैं औरतों को जाती हूँ पीरियड्स के बारे में बताने के लिए, तो मैं अपने आप को एक मजाक का कारण बनाती हूँ और मैं उनसे ऑकवर्ड सवाल पूछती हूँ, सवाल जिनको उनको देने में थोड़ा सा हश्र होगा या थोड़ा सा घबराहट होगी, लेकिन मैं वो सबसे ऑकवर्ड सवाल कि चलिए हाथ उठाइए और मुझे बताइए कि आपको पीरियड्स किस उम्र में आए थे।
और फिर मैं बोलती हूँ कि मुझे तो पीरियड्स दसवीं कक्षा में आए थे और मैंने तो भगवान के हाथ जोड़ लिए थे कि थैंक यू गॉड जी, आप मेरे पीरियड्स ले आए, क्योंकि मुझे तो लग रहा था कि मेरे पीरियड्स आएंगे ही नहीं। अब इससे दो चीजें हुई। पहले लोगों को समझ में आया कि अच्छा, इन दीदी के भी पीरियड्स लेट आए थे, इन दीदी को भी घबराहट हुई थी अपने पीरियड्स के बारे में। अच्छा, अगर मेरे पीरियड्स जल्दी आ गए तो क्या ये दिक्कत है? लेकिन फिर जब दूसरी लड़की बोलती है कि नहीं मेरे पीरियड्स तो आठवीं कक्षा में ही आ गए थे, तो लोगों को समझ में आता है कि अच्छा, पीरियड्स सारी लड़कियों को होते हैं लेकिन एक समान नहीं होते। एंड यहाँ से हमारी कॉन्वर्जेशन की शुरुआत होती है कि कैसे हम अपने आप को बीच में लेकर आके अपने आप के बारे में बता के दूसरों को सशक्त कर सकते हैं या दूसरों को एम्पावर कर सकते हैं अपने बारे में सेल्फ रिफ्लेक्ट करने के लिए कि अगर ये दीदी है जो कि एक प्रिविलेज बैकग्राउंड को बिलोंग करती है, जो कि हमसे शायद से ज्यादा अमीर होंगी या फिर ये इंग्लिश भी बोल लेती हैं या फिर
पढ़ी लिखी भी है, बाहर भी
पढ़ी लिखी भी है, बाहर से आई हैं, अगर इनके साथ पीरियड्स में ऐसी ऐसी समस्याएं आ रही हैं तो फिर हमारे साथ भी ये समस्या आ सकती है और ये बिल्कुल नॉर्मल है। और फिर मैं अपने दोस्तों को लेकर आती हूँ जो कि डॉक्टर्स हैं और वो वो सेशन आगे बढ़ाते हैं। एक बार हम लोग वो कंफर्ट जोन में आ जाते हैं कि लड़कियां लड़कियों वाली बातें कर सके, वहां से फिर सारी शुरुआत होती है कि पीरियड्स कहाँ से आते हैं, क्यों आते हैं, कैसे आते हैं, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, और list goes on and on.
तो गांव और शहर की महिलाओं के साथ काम करने में आपको क्या मुख्य अंतर नजर आया?
गांव की औरतों में और शहर की औरतों में कोई अंतर नहीं होता। मेरे को पता नहीं क्यों, मतलब लोगों को ऐसा लगता है कि गांव की औरतों में वो शर्म, वो हया। आपको शहर की औरतों में भी कुछ औरतें मिल जाएंगी जिनको ज्यादा शर्म आती है या जो ज्यादा बड़बोली होती हैं। वैसे ही औरतें औरतें होती हैं, चाहे वो गांव की हो चाहे वो शहर की हो। मेरी मम्मी मेरी मासी से बिल्कुल डिफरेंट नहीं है। मेरी मम्मी भोपाल में रहती है, मेरी मासी हिसार में रहती है। औरतें औरतें होती हैं और वो किसी भी प्रकार की होती हैं। इट डजेंट मैटर कि वो मतलब यहाँ पे हो, शहर में हो या गांव में हो, एब्सोल्युटली नथिंग।
तो जब तक हम पुरुषों को इस कॉन्वर्सेशन में शामिल नहीं करेंगे, यानी जब तक जेंडर इक्वालिटी नहीं आएगी, तब तक इस टॉपिक पर उतनी अवेयरनेस नहीं आएगी। तो आप इस चैलेंज से कैसे डील करती हैं कि पुरुषों को इस कॉन्वर्सेशन में कैसे शामिल किया जाए, उन्हें कैसे समझाया जाए कि पीरियड्स में साफ सफाई और पीरियड्स कितने ज़रूरी हैं?
तो पहली चीज तो आता है इंफॉर्मेशन से। बिफोर जिससे पहले एक इंसान एक डिसीजन ले सके, अगर मोदी जी डिसाइड करते हैं कि सुविधा पैड्स होने चाहिए तो मोदी जी को पता होना चाहिए कि पीरियड्स क्या होते हैं। तो जैसे मोदी जी हैं वैसे ही कोई भी आम आदमी है, और अक्सर ऐसा होता है कि कोई बताने वाला नहीं होता। आदमियों की भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि पीरियड्स हमेशा से इतना छुपा हुआ रहा है कि उनकी उनकी गलती नहीं है कि उनको नहीं पता कि पीरियड्स क्या होते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको पता होता है पीरियड्स क्या होते हैं और फिर भी वो उस बारे में कुछ नहीं करते, या फिर उस बारे में बोलते हैं कि आह ये तो लड़कियों की चीज है, हमें क्या करना है। तो वहां से शुरुआत होती है कि या तो सबसे पहले हम एजुकेट करें। कुछ लड़कों की बहनें होती हैं, कुछ लड़कों की माएँ होती हैं जो कि उनको बताती है कि पीरियड्स क्या होते हैं, पैड्स क्या होते हैं, लड़कियों को कैसे उनकी देख रेख की जाती है उनके पीरियड्स के समय। लेकिन कुछ जो घर के लौंडे होते हैं जिनको पता नहीं होता कि पीरियड्स क्या होते हैं, उनकी गर्लफ्रेंड्स या उनकी महिला मित्र उन्हें बताती हैं कि पीरियड्स क्या होते हैं। तो एट ऑल टाइम्स आपको पता तो चल ही जाता है कभी ना कभी कि पीरियड्स क्या होते हैं। कमिंग टू द पॉइंट कि कैसे हम
पुरुषों को इसमें
पुरुषों को इस कॉन्वर्सेशन में लेकर आ सकते हैं, तो हमें फिर से वहां पे जाना पड़ेगा कि अभी जहां पे मैं काम करती हूँ वहां पर चार में से एक औरत है, बाकी तीन लड़के हैं। तो इसका मतलब मेरा बॉस एक लड़का है, मेरा कलीग एक लड़का है, यहाँ तक कि बहुत अच्छी पॉसिबिलिटी है मेरा रिसेप्शनिस्ट और मेरा प्यून भी एक लड़का हो। तो मेल डोमिनेटेड सोसाइटी होना इसे कहते हैं। एंड फीमेल्स को अगर आगे लेकर आना है तो हमें वो सपोर्ट की जरूरत पड़ेगी, हमें वो एक हाथ चाहिए जो हमको लेकर आए कि आओ हमारे साथ। एंड इसीलिए महिलाओं को पुरुषों की जरूरत नहीं है, लेकिन पुरुषों को महिलाओं को हेल्प करना जरूरी है। इसलिए नहीं कि उनको आपकी हेल्प की जरूरत नहीं है, इसलिए बिकॉज आप उनको हेल्प कर सकते हैं। आप अगर टॉपिक लेकर आते हैं कि अगर माहवारी के समय पहले दो दिन महिलाओं को बहुत ज्यादा क्रैम्प्स आते हैं, बहुत ज्यादा दर्द होता है, इसलिए उनको ऑफिस में छुट्टियां मिलनी चाहिए, तो अगर दो महिलाएं बोलेंगी पूरे ऑफिस में तो बॉस नहीं मानेंगे। लेकिन अगर उन दो महिलाओं के साथ आठ पुरुष भी बोलते हैं कि महिलाओं की ये दिक्कत हम समझते हैं क्योंकि हमारी माएँ, हमारी बहनें, हमारी बेटियां इस चीज से गुजर रही हैं, हमें लगता है कि ये चीज सही है and it's the right thing to do.
That is exactly where आपको समझ में आता है कि यहाँ पे हम बदलाव ला सकते हैं। So that is the way to go. Gender equality, क्योंकि जेंडर डिस्पैरिटी है एंड बहुत टाइम लग जाएगा हमको, लेकिन जरूरी नहीं है कि जो चीज बहुत टाइम लगती है वो आज से हम उसकी शुरुआत नहीं कर सकते। बूंद बूंद से सागर बनता है। So that is it.
तो आपने अभी सरकार का जिक्र किया, तो आपको क्या लगता है कि सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए कि हर एक महिला को ये सुविधाएं मिल सके, या जो आपने करप्शन की बात करी कि करप्शन, करप्शन कम किया जा सके, तो क्या सरकार को कदम उठाने चाहिए?
I think Madhya Pradesh की महिला बाल विकास काफी अच्छा काम कर रहे हैं। रिसेंटली उन लोगों ने छोटे-छोटे, अ, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में ये चीज चालू की है जहाँ पे महिलाएं आके, एंड सरकार तो काम कर ही रही है। वन थिंग जो मैं, जिसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ वो है कि हमारा जो यूथ है वो बहुत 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 एम्पावर्ड है और दे आर डूइंग एवरीथिंग। वो अपने हित में सब कुछ कर रहे हैं to bring a better society. कि वो जाके महिलाओं को, उनके पास कुछ नहीं है, जैसे हाउ, जैसे मैं, मैंने शुरुआत की थी किसी के साथ भी नहीं, उनके पास एक साफ दिल है और वो चाहते हैं कि ये दुनिया का भी दिल साफ हो, कि हर औरत को उसका हक मिले। तो इंफॉर्मेशन का काम बहुत ही प्यार से बहुत सारे self help projects, sorry, non profit project और एनजीओज कर रहे हैं। इसके अलावा धीरे धीरे क्योंकि इसके बारे में अवेयरनेस या इंफॉर्मेशन बढ़ती जा रही है तो गवर्नमेंट भी इसमें काफी सारे इनिशिएटिव्स ले रही है।
तो आपने अभी बताया कि बहुत सारे यूथ इसमें आगे आ रहे हैं, तो आप अपने एक्सपीरियंस से क्या कहना चाहते हैं कि जब आप ये काम करने के लिए आगे आई तो सबसे बड़ा चैलेंज क्या रहा, यानी आपकी अब तक की जर्नी कैसी रही?
हाँ, तो अब मेरी जर्नी की शुरुआत के फेजेस रहे हैं। तो चालू हुआ कि मुझे कुछ करना है, फिर जैसे जैसे इंफॉर्मेशन मिलती गई वैसे वैसे मैं डीमोटिवेट होती गई कि ये प्रॉब्लम बहुत बड़ी है, ये प्रॉब्लम बहुत बड़ी है। लेकिन जैसे जैसे मैं लोगों से बात करने लगी तो फिर से उड़ाव आ, उठाव आने लगा कि हो सकता है कि दूसरों के सपोर्ट से होता जाए, दूसरों के सपोर्ट से होता जाए। एंड सबसे ज्यादा दिक्कत आती है कि कुछ भी करने के लिए आपको ऐसा लगता है कि आपको रूल्स के साथ खेलना पड़ेगा, आपको एक तरीके से चीजें करनी पड़ेंगी। मैं ये कहती हूँ कि अगर आपको कुछ करना है तो आप करो, आपके दिमाग में बाउंड्रीज या आपके दिमाग में रूल्स सिर्फ यहाँ तक रहते हैं। घोड़े को रेस में ऐसे दौड़ाया जाता है कि वो इधर का ना देखे और उधर का ना देखे। तो द पॉइंट बीइंग कि अगर आपको लगता है कि आपको ये प्रॉब्लम का सोल्यूशन चाहिए या आपको इस समस्या का हल निकालना है तो आप अपना सब कुछ दे दो। जब मैंने काम करना चालू किया था तब मैं 19 साल की थी, मेरे मुझे मेरे पास पॉकेट मनी भी नहीं थी, तो मैं कहाँ ही एक एनजीओ रजिस्टर कराती और कहाँ ही मैं कुछ भी कर पाती, बट मैंने किया। हम लोगों ने केरला में जब फ्लड्स आए थे, हम लोगों ने तब पैड्स डिस्ट्रीब्यूट किए। जब आसाम में फ्लड आए थे, हमने तब पैड डिस्ट्रीब्यूट किए। कोरोना काल में हम लोगों ने तीन हजार पैड्स डिस्ट्रीब्यूट किए। इन सब के बीच आज तक पिछले तीन साल में हम आठ हजार पैड्स डिस्ट्रीब्यूट कर चुके हैं। कैसे? कैसे? पैसे कहाँ से आए? सीएसआर नहीं। कहाँ से आए पैसे? पैसे आए जब आपने अपने मन में ठान लिया कि नहीं मुझे ये करना है, तो आपने एक फंड रेजर किया कि आपने अपने दोस्तों को बोला, और जब आपका दिल साफ रहता है तो सामने वाले को पता रहता है कि आपका दिल साफ है। जब आप तीन कदम चलते हैं तो आप सामने वाले से एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो एक कदम चलेगा। एंड इस बात की सबसे ज्यादा खूबसूरती ये है कि जब आप तीन कदम चलते हो तो सामने वाला एक कदम चलता है, लेकिन आपको वो तीन कदम लेने पड़ेंगे कि सोसाइटी आपको हेल्प करे, और ये एक्सपोनेंशियली इतनी जल्दी बदल जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। जैसे सलमान भाई बोलते हैं कि तुम एक इंसान की मदद करो, वो तीन इंसान की मदद करेगा, वो तीन लोग और तीन लोग की हेल्प करेंगे, और आपको पता भी नहीं रहेगा कि आपने एक चेंज की लहर कब ले आए हो।
तो आप आज से आने वाले पाँच या दस साल में इस फ़ील्ड में क्या बदलाव देखना चाहती हैं?
शगुन, बदलाव तो आ रहा है एंड चलती का नाम जिंदगी। तो अभी बातें हो रही है कि पीरियड्स एग्जिस्ट करते हैं, पीरियड्स के बारे में बात करनी चाहिए। ओ महिलाओं को पीरियड्स होते हैं, ओ महिलाओं के अलावा भी लोग होते हैं जो अपने आप को महिलाएं नहीं बुलाते और उनको भी पीरियड्स होते हैं। अभी बात सिर्फ इतनी चल रही है, लेकिन जैसे उसको कहते हैं कि this is just the tip of the iceberg. Periods तब आते हैं जब बच्चा नहीं होता, लेकिन पीरियड्स के अलावा एक बहुत बड़ी दुनिया है जो पीरियड्स से रिलेटेड है, जो कि होती है आपकी मेंटल हेल्थ। कि अगर एक महिला अपना बच्चा खोती है तो उसके अराउंड उनका मेंटल हेल्थ कैसा रहता है। जब महिला एक बच्चा डिलीवर करती है तो पोस्टपार्टम डिप्रेशन जिसको बोलते हैं वो क्या होता है। जब महिलाओं के पीरियड्स आ रहे होते हैं तो उसको कहते हैं पीएमएस, प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, उसको क्या कहते हैं। मेंटल हेल्थ तो कोई डिस्कस ही नहीं करता। उसके बाद हम ऑक्यूपेशन पे आ जाए तो period leaves, maternity leaves, even abortion leaves, कोई बात नहीं करता। हेल्थ पे इंडिया अनीमिक है, महिलाएं अभी लिटरली सेवेंटी परसेंट औरतें इंडिया की एनीमिक है कि उनको खून की कमी है। मैं जानती हूँ, मैंने केसेस देखे हैं कि एक लड़की गांव में जाती है, बोलती है मैम से कि मैम मेरे पीरियड्स नहीं आए हैं, और वो डॉक्टर बोलती है कि जाओ अपनी मम्मी को लेकर आओ, और उसको लगता है कि वो प्रेग्नेंट है। क्यों? क्योंकि लैक ऑफ इंफॉर्मेशन। पता चलता है वो अनीमिक है, और ये तब पता चला जब उसने फांसी लटका के अपने आप को मार लिया, क्योंकि वो शर्म, वो, वो शर्मिंदा नहीं करना चाहते थे अपने परिवार को। तो मेंटल हेल्थ हो गया, ऑक्यूपेशन हो गया, हेल्थ हो गया, एंड उसके बाद बॉडीज आती है। बॉडी है, जब पीसीओएस और पीसीओडी के टाइम पे फेशियल हेयर आ रहा होता है, एक्सेस फैट इंक्रीज हो रहा होता है, और भी बहुत सारी दिक्कतें आती है जो कि महिलाएं सिर्फ अकेले फेस कर रही होती हैं और पुरुषों को इसका कोई अंदाजा नहीं होता। तो अगले पांच साल में मुझे ऐसा लगता है कि ये जो कॉन्वर्जेशन है, ये जो बातें हैं, ये और गहरी और, और मल्टी डिमेंशनल होंगी, ना ही सिर्फ औरतों के लिए बट क्वेयर कम्युनिटी के लिए भी, जो लोग के पीरियड्स आते हैं लेकिन वो अपने आप को महिलाएं नहीं बुलाते।
तो जैसा जानवी ने आज हमें ना सिर्फ पीरियड्स के बारे में बताया बल्कि उससे जुड़ी आसपास की दुनिया यानी उससे जुड़ी मेंटल हेल्थ, क्वीर कम्युनिटी आदि के बारे में भी बताया। उम्मीद है आप सभी को इससे बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और आप भी सिर्फ वो एक कदम लेंगे। जैसा जानवी ने बताया, अगर आप एक कदम लेंगे तो लोग आपसे जुड़ते जाएंगे और ये कारवां बढ़ता जाएगा। तो आज जानवी का हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे, वो Patrika के साथ आई और उन्होंने इस बहुत ही गहरे मुद्दे पर बातचीत करी। जानवी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा।
Thank you, thank you.
आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।